Hello friends, welcome to my YouTube channel APNI PHARMACY। आज हम जानने वाले हैं itch guard cream के बारे में एंड ring guardRing cream के बारे में, जो कि एक पॉपुलर क्रीम है जो आपके हर मेडिकल शॉप में मिल जाती है। आज जानने वाले हैं इन दोनों क्रीम के डिफरेंसेस क्या है, इनमें बेस्ट क्रीम कौन सा है, इनके इंग्रेडिएंट क्या है, इसको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके साइड इफेक्ट क्या है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें इस वीडियो को। itch guard cream, itch guard cream को बैंकर्स फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है एटी रुपीज़ की एमआरपी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है बेंजोइल अल्कोहल आता है, टर्बिनाफिन हाइड्रोक्लोराइड है। बेंजोइल अल्कोहल जो है एक प्रिजर्वेटिव है, टर्बिनाफिन जो है एक Anti fungal है जो आपके fungal infection को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है, जो आपके फोटोसिंथेसिस को स्टॉप करने के लिए मदद करता है टर्बिनाफिन। सेकेंड हमारा क्रीम है वो है ring guard cream. Ring guard cream को रिकिट बैंकर्स फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है ट्वेंटी फोर रुपीज़ की एमआरपी आती है। ट्वेल्व ग्राम्स का क्रीम आता है। इसके अंदर जो कंटेंट है माइकोनाजोल नाइट्रेट आएगा एंड नियोमेसिन सल्फेट आएगा। माइकोनाजोल जो है एक Anti fungal है जो आपके fungal infection को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है। नियोमेसिन जो है वो एक एंटीबायोटिक है जो आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है नियोमेसिन। अब जानते हैं इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके यूजर्स क्या है। अगर आपको स्किन इरिटेशन हो रखा हो, अगर आपको एंजीमा की प्रॉब्लम हो रही हो, किसी भी टाइप का fungal infection हो रखा हो, रिंग वर्म की प्रॉब्लम हो रही हो, रैशेस हो रहे हो, फुट एथलीट एथलीट्स हो रखा हो जो आपके पाँव के बीच में होता है वो हो रखा हो, अगर आपको किसी भी टाइप का fungal infection हो रखा हो, उसकी वजह से आपको इचिंग होती हो, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको रिंग रिंग वार्म की प्रॉब्लम हो रही हो, किसी भी टाइप का fungal infection हो रखा हो, उसमें बेस्ट काम करते हैं itch guard and ring guard. जानते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या है एंड इनमें बेस्ट कौन सा है। साइड इफेक्ट जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए, नहीं तो उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो वीडियो को पूरा देखें। इसके उतने साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे गए हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको ड्राई स्किन हो सकता है, इचिंग हो सकती है, रेडनेस हो सकता है एंड साथ ही बर्निंग भी हो सकती है। अब जानते हैं इन दोनों क्रीम में बेस्ट कौन सा है। अगर आपको fungal infection ज़्यादा है, साथ में अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी है, तो आप ring guard का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आपके रिंग वार्म में एंड आपके फुट एथलीट्स में बेस्ट रिजल्ट माना गया है, तो आप ring guard का इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि रिंग ring guard का बेस्ट रिजल्ट है कंपेयर टू itch guard. अब जानते हैं इस क्रीम को कब एंड कैसे लगाना है। इस क्रीम को रात में ही लगाना है, जहाँ पे इन्फेक्टेड एरिया है वहाँ पे हल्के गुनगुने पानी से वॉश करके ड्राई होने के बाद क्रीम को रात में लगाना है एंड सुबह में उठ के वहाँ पे वॉश करना है। वॉश करने के बाद एक Anti fungal powder, clotrimazole, absorb, Candid, कोई भी एक पाउडर यूज़ करना है डे टाइम में, आपको जल्द से जल्द आराम मिलेगा। अब जानते हैं इसको कौन नहीं लगाना चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हो, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हो, अगर आपकी fungal infection बहुत ज़्यादा हो रखा हो तो आप इसको इस्तेमाल ना करें।
अगर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में कोई डाउट है नीचे comment बॉक्स में comment कीजिए। अगर आपको चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप परचेज़ कर सकते हैं। एंड ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए है। अगर आप कोई भी क्रीम लेते हो तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much for watching.